नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं R9 टीवी, मैं हूं आपके साथ श्वेता भट्टाचार्य। BJP को थोड़ा सा घाटा होता नजर आ रहा है। बात हम UP की कर रहे हैं। साइकिल की सवारी जो है वो सुधरी है, उसकी रफ्तार सुधरी है और मायावती का बुरा हाल है। UP उपचुनाव के नतीजों से पर्दा जो है वो अब धीरे धीरे उठने लगा है। अखिलेश यादव लोकसभा चुनाव में उनका जो हाल हुआ था उसके बाद अखिलेश के लिए कुछ राहत कह सकते हैं कि यहां मिलती नजर आ रही है। BJP थोड़े घाटे के बाद भी मजबूत स्थिति में नजर आ रही है, जबकि मायावती की बहुजन समाज पार्टी तेजी से पिछड़ती नजर आ रही है। अभी तक के रुझानों में दूसरे नंबर पर की जो लड़ाई है उसमें BSP पिछड़ रही है और उपचुनाव में प्रियंका का जादू दूर दूर तक नजर नहीं आ रहा है। लेकिन यहां कहना होगा कि थोड़ी बहुत जरूर कह सकते हैं CONGRESS के लिए राहत भरी खबर है, क्योंकि उपचुनाव में जो रुझान के आ रहे हैं उसमें एक सीट CONGRESS को मिलती नजर आ रही है। तो ये 11 सीटों पर CONGRESS तो कभी थी नहीं, लेकिन अगर एक सीट पर CONGRESS की बढ़त CONGRESS ने बना रखी है तो ये प्रियंका का जादू ही है। ऐसे में क्या UP की 11 सीटों की लड़ाई में किसकी दिवाली मनेगी और किसका दिवाला निकलेगा, ये तो शाम तक साफ हो जाएगा। लेकिन अभी तक के रुझानों के बाद दूसरे नंबर की लड़ाई में समाजवादी पार्टी जिस तरह से फायदा हुआ है और BSP जितने नुकसान में गई है, उसके बाद ये बात चर्चा का विषय बन जाती है कि गठबंधन टूटने के बाद पहली लड़ाई में BSP से कहां चूक हो गई। BJP की बढ़त, दूसरे नंबर की जंग और BSP की बदहाली पर दमदार बहस के आप देखिए और हम इसी पर बात करेंगे अपने पैनलिस्ट से। तमाम पैनलिस्ट जो है वो हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं, आ, सभी हमारे साथ बने हुए हैं। फिर भी मैं आपको इंट्रोडक्शन करवा देती हूँ। परविंदर सेठी हमारे साथ पॉलिटिकल एनालिस्ट जो है वो जुड़े हुए, BJP के प्रवक्ता है नेहा शालिनी दुआ वो जुड़ी हुई हैं, CONGRESS से जितेंद्र चौधरी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। तो ये जो बहस होनी है वो UP की 11 सीटों जो उपचुनाव हो रहे हैं और यहां सेमीफाइनल के तौर पर भी इसे देखा जा रहा था। सबसे पहले परविंदर सेठी जी, जिस तरह से सब कह रहे थे कि 2017 में विधानसभा के चुनाव हुए, अब 2022 में होने हैं, ये सेमीफाइनल है। BJP जितनी सीटों पर थी, अपना दल को मिला के कह ले तो 10 सीट BJP के खाते में थी, लेकिन अभी तक 7 सीट अपना दल को मिलाकर ही 7 सीट पर है। नुकसान BJP की, कैसे देखते हैं इसे आप?
अभी छह हो गई हैं।
हाँ, अब वो तो रुझान है सर, ऊपर नीचे हो रहे हैं, लेकिन छह छह पर बात कर लेते हैं।
हाँ रुझान तो ये अभी हाँ छः पर बात कर लेते हैं। देखिए, जो स्थिति है वहाँ की UP की, वहाँ पे जो वहाँ की जनता ने जो BSP और SP को नकार दिया है, अब भारतीय जनता पार्टी चाहे छः पे है, घटत तो हुई है डेफिनेटली, लेकिन अभी भी उन जो BJP है वो एक बड़ी पार्टी के रूप में है और लोगों का अगर आप 11 में से आंकलन करें तो BJP को ज़्यादा वो मिलता है कि जनता ने उनको एक्सेप्ट किया है, बाकियों को नकार दिया।
जी। जी। कैसे एक्सेप्ट किया सर?
अभी तो रुझान है।
कैसे किया सर? रामपुर की सीट तो कह सकते हैं नाक का सवाल बनी हुई थी सर। एक तरफ तो सपा के लिए भी BJP ने पूरा दमखम लगा दिया था सर, जितनी तरीके से कह ले आजम खान के खिलाफ ये जो तमाम केसेस देखें, मतलब वो खुद भी जिस तरह से बातें कह रहे थे कि खुशियों का पहाड़ जो है इतना टूट पड़ा है कि 22 किलो वजन कम हो गया, अब लगता है 22 किलो एक झटके में बढ़ जाएगा।
हाँ बिल्कुल, देखिए देखिए जो आजम खान है वो मैं यूपी की नहीं भारत की राजनीति में एक बहुत बड़ा नाम है, जो नौ बार एमएलए रह चुके हैं और बहुत पैसे वाले व्यक्ति हैं और बहुत उनका रुबाब है। और जो मैं आपको यूपी की राजनीति या वहाँ के गांव की राजनीति या रामपुर की ये राजनीति है जो बड़ी अलग किस्म की राजनीति है। वहाँ पे जो लोग हैं, जैसे एक, एक व्यक्ति का की बात होगी, एक गांव है, आधा गांव एक पार्टी को, एक व्यक्ति को वोट देगा तो आधा गांव पूरा उसी को वोट देगा, वन साइडेड वोट पड़ती है वहां पे। और जो वहां पे जो पुराना चलन चल रहा है, जो कई पीढ़ियों से लोग वहां पे रह रहे हैं, वो एक दूसरे के लिए जो मान सम्मान है, वो चाहे वो कितना ही गलत व्यक्ति हो जाए लेकिन वो उसको फेवर करते हैं।
नहीं नहीं, ये सर गलत और सही का फैसला कौन करेगा? क्योंकि यहाँ पर सवाल ये उठता है कि तमाम केसेस हमने देखे, 75 से भी ऊपर 90 केसेस अब शायद दर्ज हैं आजम खान के ऊपर। तो ऐसे में अगर ये केसेस लगाने के बाद और जिस तरह से छवि आजम खान ने कहा कि धूमिल करने की कोशिश की गई है, हालांकि जितने केसेस लगाए गए उनकी वाइफ का भी नाम सम्मिलित था, चस्पा होता रहा, नोटिस सभी ने देखा, उसके बाद रामपुर की सीट कह सकते हैं BJP के लिए नाक का सवाल हो गई थी और BJP ने यहाँ पे कैंडिडेट भी जो उतारा वो देखकर, क्योंकि सपा बसपा और CONGRESS ने जो उतारा वो मुस्लिम कैंडिडेट थे और BJP ने यहाँ दाव खेला कि उन्होंने हिंदू कैंडिडेट उतारा कि शायद वोटर्स जो हैं वो मुस्लिम वोटर्स डिवाइड हो जाएं और इसका फायदा BJP को मिले, मिलता तो नजर नहीं आ रहा है।
बिल्कुल हो गया। देखिए, जो यूपी की सीट है उस पर BJP का कभी भी कामयाब नहीं हुई। पीछे, पीछे के जो चुनाव आए थे, जो मोदी वेव के अंदर योगी जी कामयाब हुए, शुरू से उसका इतिहास रहा है। यूपी की जो जनता है उन्होंने BJP को नकारा है और एक उनका चांस था, जो एक वेव थी, मोदी वेव थी, उस तरह का एक सारे देश में वेव जब आती है तो वो सबको आगे लेके चले जाती है। जहां तक मैं रामपुर की बात करता हूँ, आजम खान के लड़के के ऊपर भी केस था जो उन्होंने गलत सर्टिफिकेट दिए थे, वो तीनों माँ बेटा और जो उनका बेटा है सब जमानत के ऊपर थे। उसके बाद उनके, उनके अंदर एक ये था कि मैं नौ साल से एमएलए रहा हूँ, मैं इतना पैसे वाला व्यक्ति हूँ, मैं जो कहूँ जो करूँ वो जायज़ है। जैसे जौहर यूनिवर्सिटी के ऊपर भी इतना बड़ा स्कैंडल हुआ, आपने देखा, उन्होंने ज़मीन के ऊपर कब्जे करे, लोगों की ज़मीनों के ऊपर कब्जे करे, और जो किसान थे उनके बयानबाजी भी पूरे चैनल्स के अंदर आती रही। जो गरीब किसानों की ज़मीन को आ, उन्होंने कब्जाया गया है उसको तो कोई नकार नहीं सकता। देखिए, एक माफिया राजनीति जो है हमारे देश के अंदर बड़े दुर्भाग्य की बात है। मैं हमेशा हर चैनल में कहता रहा हूं, चाहे भारतीय जनता पार्टी है या CONGRESS पार्टी है, उनकी क्या मजबूरी होती है कि जो क्रिमिनल बैकग्राउंड के लोगों को भी टिकट दी जाती है। इस, इस पिछले
लेकिन जनता तो उनको नकार नहीं रही है ना सर, जनता के पास तो ये अधिकार है कि वो, वो उस पक्ष में वोट करे। अगर ये सारे पक्ष रख दिए BJP ने सामने में, जितने केसेस थे वो दिखा दिए, इतने दिन सर ये आज के तो केसेस हैं नहीं, ये पहले से भी चल रहे होंगे, लेकिन आज ही आ, क्या वक्त मिला था BJP को कि हाँ ये सारे, जब केंद्र में आपकी सरकार है और वहां भी आपकी सरकार है राज्य में, तब आपने सारे केसेस एक के बाद एक, एक के बाद, उसका क्या फायदा मिला?
देखिए आप नहीं, देखिए आप आपको मैं ये बताऊं, जो बड़े दुख की बात है, यूपी, बिहार या पंजाब के जो गांव हैं उनके अंदर एजुकेशन की बहुत कमी है।
जनता ने तो साफ तौर पर नकार दिया आपको।
जो आज की जनरेशन है वो पढ़ रही है, जो बाकी जनरेशन है या वो लोग हैं वो एक मत के हिसाब से अपने जिसके साथ, जैसे मैं बता रहा हूँ आधा गांव एक तरफ जाएगा तो वो एक दूसरे का मान सम्मान लेके चलते हैं। जैसे उनके उनका जो कम्युनिटी का मुखिया है या वहाँ पे एक जातिवाद का बहुत बड़ा रोल है कि इस जाति के व्यक्ति को वोट देनी है, चाहे वो कैसा भी व्यक्ति हो, चाहे उसने उनके लिए कभी काम ना किया हो, कभी उनके काम ना आया हो। वहाँ की, यहाँ की राजनीति देखिए, पूरे संसार के अंदर मैनिफेस्टो के आधार पर राजनीति की जाती है कि जो भी पार्टी है वो एक मैनिफेस्टो अपना डिक्लेयर करती है, उसके अंदर अपने वादे करती है कि मैं रोजगार के लिए करूंगा, एजुकेशन के लिए करूंगा, आपकी चिकित्सा के लिए करूंगा। उन चीज़ों को देखकर उनको मद्देनजर रखते हुए लोग वोटिंग करते हैं।
जी।
यहाँ पे ये हमने ये ट्रेंड देखा है कि वो कहता जी मेरे दादाजी भी BJP में थे, मेरे फादर भी BJP में थे, मैं भी BJP में।
सर कई ट्रेंड ना परविंदर सर, कई ट्रेंड जो है ना वो नकार भी दिए जाते हैं।
ये ट्रेंड, ये देखिए, जब तक जनता नहीं जागेगी, जब तक जनता जागरूक नहीं होगी, इस देश का भला कभी नहीं हो सकता।
वो, वो ये बिल्कुल हाँ
मैं हर चैनल पे ये बात कहता हूं कि जो जनता है, जनता जब तक अपना जनादेश की ताकत को नहीं समझेगी तब तक जो पॉलिटिकल पार्टी हैं वो वो डरेंगे कोई भी गलत काम करने के लिए।
जितेंद्र जी। जी।
उनको रिजल्ट देना पड़ेगा अगर उन्हें दोबारा सत्ता में आना है तो।
जी जितेंद्र जी, आपके लिए तो क्या कहेंगे, गंगोह सीट एक ऐसी सीट जब से अस्तित्व में आई BJP उस पर रही और उस पर CONGRESS लीड कर रही है।
देखिए, मैं आपको बता दूं भट्टाचार्य जी, श्वेता जी, इसमें क्या है कि यूपी जो है एक देश में बहुत बड़ा राज्य है और इसी से देश की राजधानी के लिए प्रधानमंत्री केंद्र में जो नियुक्त होता है इसी राज्य से चल के आता है। अब जिस हाँ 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 बिल्कुल जनता तय कर।
UP बिहार की राजनीति से निकलकर ये कहते हैं कि जनता तय करती है। जी
अब देखो जैसे यूपी में अब इनकी सरकार चल रही है, वहाँ पे BJP की पाँच साल, दो ढाई साल हो गए और केंद्र में छः साल हो गए। जिस तरीके से इन लोगों ने वादे किए थे, ये कहते हैं कि भाई गड्ढा मुक्त करेंगे और गड्ढा मुक्त भी नहीं हुआ। और उन्होंने रोजगार की बात करते थे कि हम लोगों को इतना रोजगार देंगे, वहाँ भी अभी पीछे खबर आई है ताज़ा, पच्चीस हजार लोग शायद होमगार्ड के इन्होंने हटा दिए हैं।
जी
और अर्थव्यवस्था की जो प्रदेश का विकास भी नहीं किया। मुद्दे ये नहीं है कि उन्होंने क्या किया, क्या, क्या, क्या किया, मुद्दा ये है जो वहाँ के लोकल मुद्दे हैं, जो प्रदेश के मुद्दे हैं, जैसे कि वहाँ की अर्थव्यवस्था के बारे में भी कहा हमारे पास पैसे ही नहीं है। भाई तुमने जब काम नहीं किया प्रदेश में तो पैसे गए कहाँ?
सारी सड़कें ऐसी ही पड़ी हुई हैं। तो इन लोगों ने चाहे सपा हो, चाहे बसपा हो, चाहे BJP हो, इन लोगों ने
नहीं, आप किसको श्रेय देते हैं? ये गंगोह सीट पहले 2017 की भी बात कर ले सर तो दूसरे नंबर पर आप थे, दूसरे पायदान पे थे, रनर अप थे और अब आप लीड कर रहे हैं, तो क्या ये प्रियंका गांधी का जादू है या क्या?
जी जी जी। सर मैं बता दूं, जब से बिल, बिल्कुल मैं वही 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 आना चाह रहा हूँ। जब से प्रियंका गांधी जी ने राजनीति में सक्रिय हुई है और UP को संभाला है, उन्होंने पीछे लोकसभा चुनाव में आपको याद होगा कह भी दिया था कि हम 2022 की तैयारी कर रहे हैं, अपने टीवी चैनल पर बोल भी दिया था, दिया था समय। तो ठीक है, ये हमारे लिए बहुत अच्छी शुभ संकेत है। और क्योंकि 25-26 साल से हम UP में नहीं है, अब प्रियंका जी ने कदम रखा तो वहाँ शुभ संकेत आने भी लगे, हमारे लिए बहुत अच्छी बात है। और हम उम्मीद भी रखते हैं जनता से, हम जनता को मोड़ने में कामयाब भी होंगे 2022 तक। और देखना BJP के लिए फॉल डाउन चालू हो गया है, क्योंकि ये कहते थे हम गाय की रक्षा के लिए उन्होंने फंड इकट्ठा किया था, इन्होंने ये भी जिम्मेदारी दी थी यदि गाय सड़क पर घूमती मिल जाए लोकसभा के चुनाव से पहले तो डीएम जिम्मेदार होगा।
जी जी। जी।
आज देखो तमाम सड़कों पर गायें घूम रही हैं, कहाँ गए इनके वादे?
हम्म।
ना तो इन्होंने गाय की रक्षा करी, ना इन्होंने किसा, वो किसानों के लिए कुछ किया। किसानों में भूखे मरने की स्थिति है, बेरो लोग बाग बेरोजगार हैं।
नहीं नहीं, सवाल तो उठते हैं, सवाल तो BJP से उठते हैं, लेकिन जितेंद्र जी
परविंदर जी जहां तक कह रहे थे, सर परविंदर जी ने एक क्वेश्चन जो मुझे गलत लगा, इन्होंने कहा कि क्योंकि यहाँ पे शिक्षा की कमी है बिहार में और UP में, तो इसलिए लोग बाग वहां ऐसे करते। भाई साहब परविंदर जी मैं आपको बता दूं, बिहार से और UP से ही I S P C S, हाँ, तो यदि शिक्षा की कमी होती सर मेरी मेरी बात सुनिए, यदि शिक्षा की कमी होती इन दो राज्यों से ही क्यों जाते?
मुझे मालूम है सारे आईएएस अफसर, सारे आईएएस अफसर बनते हैं, मुझे मालूम। सर मैं रामपुर के, मेरा जन्म रामपुर, अरे जितेंद्र, जितेंद्र जी मेरा जन्म रामपुर, मेरा जन्म रामपुर का है, मेरा ज-, मेरा जन्म रामपुर का है, मेरा जन्म स्थान रामपुर है।
मैं सहमत नहीं हूं आपकी इस बात से। सब सब जगह पढ़े पढ़ लिखे हैं।
मैं वहां के गांव में घुमा हुआ हूँ। वहां पे जितने मुस्लिम गांव हैं, चाहे वहां, वहां पे एजुकेशन की बहुत बड़ी कमी है।
साठ फीसदी हैं सर।
आप जाके देखिए ग्राउंड रियलिटी, जो मैं आपको बात बिल्कुल
नहीं नहीं
नहीं
सच है, सबसे ज्यादा आईएएस अफसर और आईपीएस अफसर UP और बिहार से ही बनते हैं।
ना, आपने UP बिहार का नाम लिया, सेम रामपुर रामपुर का नाम नहीं लिया।
और, और UP के बिहार के लड़के भाग के आके यहाँ काम भी करते हैं, पढ़ाई भी करते हैं।
सर सुन लीजिए, आपकी बात मैंने सुन ली, ठीक है। आपने कहा भाई UP बिहार से नहीं, मैं इस बात से आपकी मैं सहमत नहीं हूँ। आप यदि पूरे
नहीं, लेकिन चार सीट पर आपने पिछली बार अगर बात कर ले जितेंद्र जी की चार सीट पर आप रनर अप रहे थे, अभी गंगोह सीट पर आप लीड कर रहे हैं, हालांकि रुझान ही है, लेकिन और भी सीटें जीती जा सकती थी। कहीं ना कहीं संगठन मजबूत नहीं है इस वजह से। हालांकि प्रियंका गांधी ने पूरी तरह से चेंज करने की कोशिश की, नए चेहरे उनको मौके दिए गए। खुद प्रियंका गांधी ने कहा कि जो भी नेतृत्व है वो नए चेहरों के हाथ में जाए और वो खुद मॉनिटरिंग कर रही थी। तमाम जो मुद्दे हैं, ट्विटर पे हो चाहे ग्राउंड पर पहुंचना हो, उन्होंने खुद आगे बढ़कर लीड ली। उसके बावजूद एक सीट पर हालांकि अभी लीड चल रही है, कह सकते हैं कि थोड़ी बहुत कहते हैं ना ऑक्सीजन ले ले रहे हैं आप, वहां पर आप सांस ले सकते हैं कि कम से कम एक सीट आ जाना ये बहुत बड़ी बात होती है।
दे, देख देखिए अभी बहुत
लेकिन बाकी की तीन सीट भी थी सर, आप रनर अप थे, आप काम कर सकते थे,
सो, सो, हाँ, बिल्कुल बिल्कुल श्वेता जी, मैं आपको ये बता दूं, अभी अभी सारा सिस्टम चेंज किया है, तो थोड़ा सा वक्त चाहिए। 2022 में जब चुनाव आएगा हमारा दो विधानसभा का, उस समय स्थिति बहुत सारी चेंज होती मिलेंगी आपको, उस पर हमारा काम चल रहा है। अब देखो जब 25-26 साल से नहीं है, ये ये तो निश्चित था, जब 25 साल से नहीं है तो संगठन तो हमारा मजबूत नहीं था, ये तो हम मान रहे हैं।
ग्राउंड लेवल पे दिखना भी चाहिए सर।
हम अपनी गलती को मान रहे हैं, ऐसा नहीं है कि हम अपनी गलती को एक्सेप्ट नहीं करेंगे, परंतु इसमें काम चला। 2022 में इससे बहुत अच्छे नतीजे आएंगे। और मैं आपको बता दूं, BJP कोई ये, ये खत, खतरे की घंटी बज गई है।
प्रियंका गांधी को लाने में लेट नहीं कर गए सर? जितेंद्र जी, ऐसा नहीं लगता प्रियंका गांधी को लाने में लेट कर गए? नेहा शालिनी दुआ कुछ पूछना चाह रही है। मैम आपके पास तो आऊंगी, आप तो लूज कर रही हैं मैम, क्या कहेंगी? छह सीट अभी तो छह दिख रही है रुझान में, उसमें भी एक अपना दल की है, तो दस सीट से छह सीट पर आ जाना, दस सीट भी अपना दल को मिलाकर, अब ये कहां क्या चूक हुई? सेमीफाइनल अगर हार रहे हैं तो फाइनल कैसे जीतेंगे?
नहीं, यहाँ मुझे यहाँ कोई चूक होती नहीं नजर आ रही। क्यों? क्योंकि UP में जो राजनीति है उसमें बहुत बदलाव आया है। पहले एक तरफा राजनीति होती थी, पहले सिर्फ जाति के आधार पर या धर्म के आधार वाली राजनीति होती थी, पर पिछले पांच सालों में इस चीज में UP में मैं मानूंगी, भले ही जैसे सेठी साहब ने कहा कि लोग जो है बहुत ज्यादा शिक्षित नहीं है, लेकिन फिर भी गेहूं की रोटी खाते हैं, बहुत समझदार लोग हैं, वो उन्हीं को ही वोट देंगे। क्योंकि आज जो ये धर्म के नाम पर और जो जातिवाद के नाम पर वहां पिछले कई सालों से लोगों को खराब किया जा रहा है, जो गुंडा राज वहां चल रहा था, उसे अब दूर करने के लिए अब लोग एक हो गए। और मुझे पूरा यकीन है ये सिर्फ सात सीट ही नहीं, दस में से एटलीस्ट मेरे तो हिसाब से दस की दस ही आनी चाहिए, लेकिन चलिए आठ पे तो हमें लग ही रहा है कि भाजपा का ही दबाव रहेगा, भाजपा ही आएगी। और इसके लिए इसके लिए मैं आपको कारण भी बताती हूँ।
कैसे?
भाजपा ने हमेशा नए चेहरों को चांस दिया है। एक सब्जी बेचने वाले के बेटे को सीट देना अपने आप में ही ये चीज दिखाता है कि हम नई चीज, नए लोगों को और ग्राउंड लेवल पे काम करने वाले लोगों को सबसे ज्यादा आगे लाते हैं, जो कि ये अमित शाह जी की बखूबी बहुत ही, मतलब उन्हें राजनीति का चाणक्य क्यों कहा जाता है, क्योंकि उन्होंने भी जो अपना बिल्कुल फेल नहीं होगा।
चाणक्य फेल होता नजर आ रहा है।
आप देखिए यहाँ पर, यहाँ जो है, यहाँ एक सब्जी बेचने वाले को नहीं, और भी ऐसे कई चेहरे हैं जो आपको नए दिखेंगे।
मेरा क्वेश्चन है इनसे।
रामपुर में साम दाम दंड भेद क्या नहीं किया, क्या नहीं किया नेहा जी?
और ग्राउंड रामपुर का आप देखिए, रामपुर का देखिए, रामपुर में मैं तो बहुत दुख होता है, रामपुर की जनता के लिए बहुत दुख होता है।
आपकी नाक वहां पर दांव पर लगी हुई है, साख वहां पर दांव पर लगी हुई है। जो कर सकते थे, जो कर सकते थे BJP ने वो किया। इतने नोटिस चस्पा किए और उसके बाद नतीजे सिफर हो रहे, तो अब ये समझना पड़ेगा।
अभी भी आप आने दीजिए, आप रिजल्ट आने दीजिए।
हर जगह, हर जगह एक स्ट्रेटेजी नहीं चलती है। नेहा जी मैं ये नहीं कह रही हूँ चुनाव हारे और जीते जाते हैं, it's like a game, but हर जगह एक ही स्ट्रेटेजी नहीं चलेगी।
बिल्कुल
ये BJP को आप समझ लेना चाहिए।
नहीं श्वेत श्वेता जी बिल्कुल समझना चाहिए, लेकिन वहां पर जो आजम खान ने इतने सालों से किया, वहां के इतने लोगों लोग जो परेशान हैं, उन्होंने गुंडागर्दी के जरिए, उन्होंने गुंडागर्दी के, उन्होंने सिर्फ अपने कुछ लोगों को, उनको वहां पर माफिया राज है,
जो रुझान आ रहे हैं मैम वो क्लियर है, पचहत्तर पार कहाँ आप कह रहे थे? परेशान होते तो क्यों देते, परेशान होते तो क्यों देते? लोकतंत्र को तो मानिए नेहा जी, लोकतंत्र को मानिए। जितेंद्र चौधरी कुछ
जी जी जी
धमकाया जा रहा है, लोगों को
सवाल पूछना चाह रहे हैं।
मैं इनसे कुछ
धमका के वोट करे जा रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी मैं लोगों से लोगों से
नहीं नहीं, धमका के आप कैसे कह सकती हैं, आप कैसे कह सकती हैं नेहा जी
सरकार तो
अपील कि
धमका कर? सरकार आपकी है।
नेहा जी
नेहा
आप ऐसी
सुनिए।
जी करेक्ट कर दूं, करेक्ट कर दूं, सरकार
राजनीति को, आप ऐसी
सरकार
आपकी है, सरकार आपकी है, सरकार आपकी है।
राजनीति पर ना आए, ना ऐसे लोगों को वोट दें जो आपको, आपके ऊपर भी कल को गुंडागर्दी करेंगे।
धारा 144 आपने लागू कर दी थी। आजम खान के पास जा ना पाए। आपको याद, नेहा जी एक मिनट सवाल सुन लीजिए, सवाल सुन लीजिए।
भाजपा एक ऐसी पार्टी है जो गुंडों को बिल्कुल संरक्षण नहीं देती।
जब जब खुद मुलायम सिंह यादव को आगे आना पड़ा, जब खुद मुलायम सिंह यादव को आगे आना पड़ा और उन्हें यह कहना पड़ा, एक मिनट नेहा जी, नेहा जी नहीं, नहीं ऐसे अलाउ नहीं करूंगी नेहा जी, ऐसे नहीं अलाउ करूंगी, बिल्कुल अलाउ नहीं करूंगी।
अगर कोई गलती से गुंडा आ भी जाता है तो वो जेल की सलाखों के पीछे ही जाता है। तो जनता से मेरी अपील है, आज भी अपील है कि आगे देखिए, क्योंकि आप मेरा, आपने मेरी बात पूरी नहीं होने दी। आप यहाँ पर यूपी को खराब बोल रहे हैं, भाजपा यूपी में बिल्कुल सही तरीके से आएगी, बहुत अच्छे तरीके से आएगी, ये सेमीफाइनल में जीत के दिखाएगी।
आप यूपी कैसे सही तरीके से आएगी, क्या, कैसे कहे मैम, आप रुझान पलट देंगी क्या? आप रुझान पलट देंगी क्या? मैं कह रही हूं कि एक मिनट, सरकार आपकी है, आप गलत आरोप लगाएंगे मैं टोकूंगी।
देखिए, मैं रुझान नहीं पलटूंगी, आप देखिएगा, रिजल्ट आने दीजिए।
सरकार आपकी है, आप कहने डरा धमका के वोट लिया गया, ये क्या बात कर रही हैं?
कोई डरा धमका के नहीं है। जब आपने हरियाणा की बात की तो मैंने कहा कुछ कमी रही होगी, पर यहाँ कोई कमी नहीं है।
अरे कम से कम बीजेपी की यह भाषा नहीं होनी चाहिए। राज्य सरकार, वहां सरकार आपकी है। आजम खान से जब मिलने के लिए अखिलेश यादव जाने वाले थे, जिस तरह से कैंपेन चलाया जा रहा था और मुलायम सिंह यादव को खुद बाहर आके बोलना पड़ा कि हम समर्थन करते हैं आजम खान के, हम खड़े रहेंगे, फिर उनके बेटे ने ये स्टेप लिया और वो जाने वाले थे, धारा 144 लगा दिया आपने और अखिलेश यादव उस समय जा नहीं पाए। और आप कहते हैं कि डरा धमका के लोगों से वोट ले लिया जा रहा है। अरे कम से कम मतलब इतनी तो सिंसियरिटी दिखाइए मैम, ऐसे कैसे डरा धमका के कोई वोट करवा लेगा?
डरा मैम, कोई डरा धमका के भाजपा के लोग ऐसा कुछ नहीं, लोकतंत्र के हिसाब से चलते हैं।
लोकतंत्र की खूबसूरती पर सवाल मत उठाइए।
मैं वही तो कह रही हूँ, अभी तो आपको छह सात सीट लग रही है।
मतलब आपको सीट मिले तो जनता का आदेश और दूसरे को सीट मिले,
यहाँ पर जनता जनार्दन है, जानती है। और यहाँ पर मैं आपको यही कहूंगी कि यूपी के नतीजे, जब आपने हरियाणा की बात की तो यहीं बैठ के मैंने कहा कहीं ना कहीं कुछ कमी रही होगी, लेकिन यहाँ मैं कहूंगी कोई कमी नहीं है।
क्या कमी? कमी क्या? कौन कौन से केस नहीं हुए?
योगी जी बहुत अच्छा नेतृत्व कर रहे हैं और, और अगर चाहे, मतलब कल को ये चाहे कि एसपी या BSP जैसे कोई भी नेता वहां आते
लोकसभा दो,
मेरी मेरा क्वेश्चन है नेहा जी से।
हैं, ऐसा नेतृत्व करते हैं तो उसका उद्धार नहीं होगा।
इसके पहले का उपचुनाव याद है मैम? परविंदर सेठी जी इस पर बता पाएंगे अच्छे से, शायद पहले सुन लीजिएगा।
सर नेहा जी,
सर, इसके पहले भी उपचुनाव हुए हैं और उसमें जब हार मिली थी तो फिर बात उठ रही थी योगी जी पर, उठी थी कि नहीं उठी थी सर?
बिल्कुल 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 उठेगी।
तो अब उसके बारे में भी जरा जिक्र कर दीजिए, नेहा जी को बता दीजिए कि उसके बारे में क्या कहेंगी। सवाल उठ गया था साख पर योगी जी के, उसके बाद लोकसभा में दमखम से उन्होंने जानबूझ के चुनाव प्रचार किया, यही दिखाने के लिए कि मैं कितना काम कर सकता हूं।
देखिए मैं देखिए यूपी के अंदर जो योगी जी ने इतना कुछ करा है, लेकिन वहां पे क्राइम नहीं थमा। वहां पे जो हत्याकांड
कमलेश तिवारी हत्याकांड देख लीजिए सर।
उसका रिजल्ट भी देख लीजिए मैम,
और हर रोज हर
अरे गुजरात एटीएस ने पकड़ा है मैम,
उसका रिजल्ट भी देख लीजिए।
हर हर रोज कांड हुए वहां पे।
गुजरात एटीएस ने पकड़ा है, ढाई ढाई लाख रुपए के नाम घोषित कर रहे हैं आप, आपके हाथ नहीं लग पाया, वहीं होटल में घूमता रहा।
कहीं भी मानना ही नहीं। गुजरात में कौन है, किसकी सरकार, किसकी सरकार है, तो आप मानेंगे
अरे रहने
थोड़ा सा
नहीं ना कहीं भी।
दीजिए परविंदर सेठी,
नहीं, थोड़ा थोड़ा सा वहां पे लोगों के अंदर बदलाव लाने की एक वो भावना आई है।
क्योंकि स्टेट भी बहुत बड़ा है।
ये चाहे हरियाणा में आई हो चाहे यूपी में आई हो, क्योंकि लोग चाहते हैं कि बदलाव। देखिए सबसे सबसे बड़ी बात है, हरियाणा हो या यूपी हो, जो उसकी जो सबसे बड़ी चीज़ है वहाँ का किसान है। पूरे देश का किसान जो है उसकी हालत इतनी ख़राब है, चाहे कोई भी पार्टी हो, उस किसी भी पार्टी ने उसका संज्ञान नहीं लिया। किसान लगातार आत्महत्याएं कर रहे हैं, उनके उनके फसलों के पैसे नहीं मिल रहे। जो बहुत ही निचले लेवल का किसान है उसके पास कोई भी जो स्कीम्स हैं वो पहुंच नहीं पा रही हैं। और जो इस वजह से यहाँ पे एक बदलाव की राजनीति आई है।
जी।
आप चाहे हरियाणा के रुझान देखिए, चाहे आप महाराष्ट्र के,
इस ये कह सकते हैं, ये कह सकते हैं कि आ, सर यहाँ पे ना BJP को अपनी स्ट्रैटेजी चिंतन करने की और चिंता करने की भी जरूरत है कि एक तरह की चीजें हर जगह लागू नहीं होती, एक ही लाठी से आप हर तरह की बहस को नहीं हाँक सकते।
मैं मैं वही उसी मैं उसी मैं उसी बात पे आ रहा हूं। जब लोकसभा के चुनाव हुए थे तब BJP की हालत पतली थी, लेकिन जब उस उसी समय पुलवामा अटैक हो गया, पुलवामा अटैक के बाद लोगों के अंदर एक जनादेश, एक लोगों के अंदर एक राष्ट्रवाद की बहुत बड़ी भावना आई।
जी जी आ, जी पर
राष्ट्रवाद किसी किसी पार्टी का नहीं है।
परविंदर सेठी इस वक्त हमारे साथ सपा के लीडर अभिषेक सोम जो है वो जुड़ चुके हैं। अभिषेक, दो सीटों पर आप आगे चल रहे हैं, कैसे देख रहे हैं, क्या लगता है कि BJP कहीं ना कहीं जिस तरीके से 10 सीटों पर थी, 10 से 6 पर आ गई है और सपा, यहां सपा के सामने एक चुनौती थी, अस्तित्व के लिए लड़ाई लड़ रही थी सपा।
देखिए, ऐसा कुछ नहीं है, हमारा अस्तित्व कहीं खतरे में नहीं था। ये जनता, ये जो मैं पहले ही कहूंगा, हमने पहले ही निर्वाचन आयोग को कहा था कि ये बैलेट पेपर से चुनाव हो और कहीं ना कहीं इनकी गड़बड़ी है और कहीं ना कहीं इन्होंने चुनाव में कुछ ना कुछ गड़बड़ी करी है और इस पे हम, हमें संदेह है और हमने फिर दोबारा हम इलेक्शन कमीशन को इस तरह की हम एक प्रार्थना पत्र देंगे अपनी पार्टी की तरफ से कि जिसमें कि पूरी गहनता से इसकी जांच कराई जाए। और क्योंकि एक बूथ से अगर हमने वो वोटर्स का जो पिछले चुनाव हुए थे उसमें हमने देखा कि उन्होंने हमारे पक्ष में वोट किया है पर वो बूथ से भाजपा जीत रही है, तो कहीं ना कहीं ये गड़बड़ घोटाला है और जल्द ही इसका पर्दाफाश होगा। पूरे देश के चारों तरफ से ये आवाजें उठ रही हैं कि जो वोटिंग मशीन है वो उसमें कहीं ना कहीं कमी है, खामियां हैं और उसको दुरुस्त किया जाए।
आप जीत जाएंगे तो वोटिंग मशीन ठीक है, आप हार जाएंगे तो वोटिंग मशीन गलत है। कम से कम भाजपा के लोग ऐसी स्टेटमेंट तो नहीं देते, कभी भी नहीं देते। हारेंगे तो भी एक्सेप्ट करेंगे, स्वीकारेंगे, जीतेंगे तो भी एक्सेप्ट करेंगे।
नहीं नहीं नहीं, आइए हम ये ये हारने का जीतने का कोई बात नहीं है।
आप भी कीजिए ना, बिल्कुल वही तो बात है।
इसको ये आवाज हम पिछले पिछले चुनावों से हम लगातार उठा रहे हैं कि कहीं ना कहीं ईवीएम में कोई ना कोई गड़बड़ी है और उसकी जांच करी जाए, क्योंकि हमने मैंने हमने पूरे देश
अगर आप गलती से जीत गए तब भी उठाएंगे ये सवाल, बताइए, तब भी ये सवाल उठाएंगे अगर गलती से जीत गए?
अरे अभिषेक जी, मुलायम सिंह यादव के हट जाने के बाद जिस तरह से उनका स्वास्थ्य खराब चल रहा है और अब वो बहुत कमी हम देख पाते हैं कि वो मीडिया से भी मुखातिब होते हैं।
वैसे तो जीतेंगे नहीं।
अखिलेश यादव के ऊपर प्रेशर तो जरूर था सर कि पार्टी का अस्तित्व जो है उसे कैसे निखारा जाए, कैसे बचाया जाए, कैसे बढ़ाया जाए, संगठन कैसे मजबूत किया जाए। और जब उपचुनाव में अगर दो सीट पर लीड कर रहे हैं तो यहाँ ये कह सकते हैं कि सपा भी यहाँ राहत लेती हुई नजर आएगी। जो गठबंधन हुआ था उसने सबने देख लिया क्या हाल हुआ।
लेकिन यहाँ पे तो कह सकते हैं ना आप लीड ले रहे हैं, श्रेय किसको देंगे?
देखिए ऐसा ये ये आपका आपकी आंखों पर काला चश्मा लगा हुआ है, कलयुग आपकी सर पे है।
लीजिए सर, अब काला चश्मा हो गया।
और मैं बताऊं, जिस जिस प्रदेश के अंदर महिलाओं का इतना अपमान होता हो लगातार उनके विधायक सांसद।
लीजिए मैं लीजिए सर, अब आप तो हमारे ऊपर ही आरोप लगा रहे हैं, काला चश्मा काहे का चढ़ा पड़ा है। यूपी की 11 सीटों पर जो है उपचुनाव हो रहे हैं और हम इस एक घंटे में उसी को लेकर डिस्कस कर रहे हैं कि आखिरकार इस पर कौन आगे कौन पीछे, क्योंकि 10 सीट जो है वो बीजेपी के खाते में थी अपना दल को मिलाकर, और अब कहीं ना कहीं बीजेपी घटती हुई नजर आ रही है। 6 और 7 सीट ऐसे आगे पीछे हो रहा है। जो प्रियंका गांधी के ऊपर दारोमदार था वो कहीं ना कहीं दिख रहा है, हालांकि एक ही सीट पर अभी लीड दे रहे हैं, लेकिन एक दिख रहा है कि जो सुगबुगाहट होनी चाहिए थी, जिस तरह का व्यक्तित्व है प्रियंका गांधी का और वो यूपी में सक्रिय होकर काम कर रही है, तो उसका कुछ तो नतीजा दिखे, लोकसभा में तो दिखा नहीं, लेकिन अब जो कह सकते हैं कि उपचुनाव में जो एक सीट का लीड CONGRESS ने लिया है वो CONGRESS के लिए राहत भरी खबर है। हमारे साथ इस वक्त बीजेपी से प्रवक्ता जो है रेणु भाटिया स्टूडियो में जुड़ चुकी हैं। नेहा शालिनी दुआ ब्रेक से पहले हमारे साथ थी और इस वक्त रेणु भाटिया हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है। रेणु भाटिया जी आपका स्वागत है और परविंदर सेठी पॉलिटिकल एनालिस्ट हमारे साथ बने हुए हैं, जितेंद्र जी हमारे साथ CONGRESS के लीडर बने हुए हैं ब्रेक के पहले भी। रेणु भाटिया जी आप ही के पास पहले बात आऊंगी क्योंकि ये देखिए रामपुर में तो आपकी साख जो है दाव पर लग गई थी, साम दाम दंड भेद सब कुछ अपना लिया, आजम खान आजम खान किला ढहा नहीं मैम, आगे चल रहे हैं,
देखिए, हमने अपनी तरफ से प्रयास किया कि जो गलत व्यक्ति है, जिसने पिछले चुनावों में भी कई गलत शब्दों का इस्तेमाल किया और कई तरह से महिलाओं को भी अपमानित करने का प्रयास किया, ठीक बात है, हमने अपनी तरफ से बात रखी और आगे जनता की मर्जी, जनता जनार्दन होलसेल होती है, कहते हैं कि जिस तरफ आवाम चला जाए वही बात सामने आती है।
जनता ने नकार दिया मैम।
तो हमने सच का साथ देना चाहिए और सच्ची बात करनी चाहिए, वो धर्म हमने अपनाया और निभाया है। बाकी जनता जैसा चाहे उनको उस तरह का माहौल, उस तरह का रवैया, उस तरह का बर्ताव बेहतर लग रहा होगा वहाँ पर, तो उन्होंने वही अपनाया।
जैतपुर सीट के लिए क्या कहेंगे मैम? ये तो खाली यही हुआ था, बीजेपी के जो विधायक थे वो चले गए संसद में, तो फिर सीट खाली हो गई, अब कब्जा सपा ने कर लिया।
देखिए, भाजपा ने हर जगह प्रयास किया है कि वो अपने कामों के दम पे जो जो हमने काम किए हैं राष्ट्र स्तर पर भी और प्रादेशिक स्तरों पर भी, हमने उन कामों को अपनी पृष्ठभूमि को जो भी है, हमने अपने ग्राउंड रियलिटीज़ को जनता के आगे रखा। आगे रिपोर्ट कार्ड बनाना जनता का काम होता है, बिल्कुल ठीक बात है।
नहीं, कहीं ना कहीं नुकसान आपको नहीं लगता है रेणु भाटिया जी कि ये जो राष्ट्रीय मुद्दा आपका रहा, जहां भी ये महाराष्ट्र हरियाणा की भी बात कर ले तो वहां पे भी राष्ट्रीय मुद्दा जो है वो उठाया गया, यूपी के उपचुनाव की बात कर ले उसको बहुत लाइटली लिया बीजेपी ने।
हमने
जो मुद्दे थे जिस तरह से अभी हम रिसेंट के केसेस देख ले, चिन्मयानंद केस हो चाहे अभी हम कमलेश तिवारी का देख रहे हैं कि यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट अगर ये कह रहा है कि कानून का राज नहीं, जंगल राज लग रहा है। तो फिर आपने क्या बदलाव किया? जो पूर्व सरकार थी उस पर BJP यही आरोप लगाती आई है, CONGRESS तो दूर दूर तक सत्ता में नहीं रही है, वो यही कहते आई है कि UP में जंगल राज है। चलिए समझ में आता है, लेकिन क्या आपने भी लाइटली लिया? अभी भी तो वही, कहाँ आप कानून का राज स्थापित कर पा रही हैं मैम?
देखिए, ऐसा नहीं है। आप ये देखेंगे पुलिस में सख्ती हुई, कानून में सख्ती हुई है, इसीलिए आप देखेंगे बहुत से छुपे हुए जो वो शैतान थे जो इस तरह की घटनाओं को अंजाम दे देते थे, सालों साल बचे रहते थे। अब एक एक करके सबको बिलों में से बाहर निकालकर उनको बंद किया जा रहा है। उनको सजाएं जो भी उनके ऊपर केसेस बनती हैं, धाराएं बनती हैं, उनको लगा के उनको ऊपर लगाम लगाई जा रही है। ऐसा नहीं है कि BJP ने सख्ती नहीं की। भारतीय जनता पार्टी किसी भी
नहीं, आप तो मानेंगे नहीं जितेंद्र जी को, नहीं नहीं आप मानेंगे नहीं मैम।
पॉइंट पे आप नहीं, मैं गलत बात तो मानूंगी नहीं। जो हमने किया, देखिए जो हमने किया, देखिए हमारा धर्म बन, देखिए
नुकसान अगर हुआ है, अगर नुकसान हुआ है तो कहीं तो कहीं जनता के बीच आपने जो छवि आपको लेके जानी थी वो छवि
श्वेता, हमारा धर्म बनता है, हमारा धर्म बनता है कि हम अपने कामों को, अपने धर्म को पूरी तरह से निभाएं। हम, हमारा जो फर्ज बनता है जनता के लिए, हमें उसको पूरा करना चाहिए और हमने अपना उस धर्म, वो धर्म निभाया है।
जी। जी।
एक समय ऐसा भी आता है, कई बार आप पहली बार में बात नहीं समझते हैं, तो जब आप उसको, उसका भुगतान करते हैं तो आपको एहसास होता है कि भारतीय जनता पार्टी ने ये काम किया था।
केशव प्रसाद मौर्य, रेणु भाटिया जी, केशव प्रसाद मौर्य कुछ कह रहे हैं, सुन लेते पहले।
और एक सीट हम जरूर लगभग जो रिजल्ट आ रहे हैं उसमें लूज कर रहे हैं। गंगोह वाली सीट भी हमको लग नहीं रहा था कि ऐसा CONGRESS वहाँ लड़ाई लड़ेगी, लेकिन अभी थोड़ा सा CONGRESS लड़ाई में दिखाई दे रही है। लेकिन अंतिम परिणाम आने तक मुझे लगता है कि उत्तर प्रदेश के उपचुनाव का परिणाम भी जो अपेक्षा के अनुसार हम लोगों ने जो अपेक्षा किया तो उसके अनुसार प्राप्त होंगे।
रामपुर में माना जा रहा था कि BJP अच्छा करेगी, वहां पर रामपुर क्या लगता है आजम साहब को मुकदमों का फायदा हो गया?
अब ये तो चुनाव के परिणाम आने के बाद उसकी समीक्षा किया जाएगा, क्योंकि वह सारा अपना प्रदर्शन करने में इस प्रकार से कामयाब हुए कि जैसे कि उनके जो अपराध हैं उनके खिलाफ जब कार्रवाई हुई तो उसको ऐसा वो मान रहे थे कि उनको जैसे कि अपराध किए नहीं और इसलिए उसके बाद भी कार्रवाई हुई। लेकिन अब आज परिणाम अभी हमारे अनुकूल नहीं है तो उसके कारण से वह कुछ भी सोच सकते हैं, लेकिन समीक्षा करेंगे सारे जो रिजल्ट की, जहां हम जीत रहे हैं बड़े अंतर से भी जीत रहे हैं, जहां छोटे अंतर से जीत रहे हैं और जहां किसी कारण से हम अपनी स्थिति मजबूत नहीं कर पा रहे हैं, सबकी समीक्षा करें।
हरियाणा में क्या वजह लग रही है आपको इतना नुकसान होने का?
देखिए, देश के चुनाव जब होते हैं और राज्य के चुनाव जब होते हैं, दोनों में मतदाता अलग-अलग प्रकार से मतदान करता है। और हरियाणा के जो विधानसभा चुनाव हैं उसमें मतों में विभाजन हुआ है और उस विभाजन के कारण से हमें जो रिजल्ट की अपेक्षा थी उसके हिसाब से नहीं प्राप्त हुए। वहाँ कुछ सीटें हमारी घट रही हैं, इसकी ज़रूर हमें चिंता है, इसकी समीक्षा होगी, पार्टी ज़रूर राष्ट्रीय नेतृत्व करेगा, हरियाणा प्रदेश भाजपा करेगी और जनता का जो भी अभी जनादेश आ रहा है उसका सम्मान करते हैं और उसका स्वागत करते हैं।
Thank you.
तो केशव प्रसाद मौर्य डिप्टी सीएम, और जिस तरह से मुस्कुराते हुए रामपुर सीट का जिक्र जब हुआ तो कहा कि हालांकि आगे चल रही है, हमने कुछ और सोचा था। गंगोह जो कि BJP की खुद की सीट रही है उस पर CONGRESS टक्कर दे रही है। हालांकि CONGRESS पिछली बार बात कर ले 2017 में रनर अप रही थी, तो इस बार लीड कर रही है। रुझान है, साफ हो जाएंगे नतीजे जब आ जाएंगे कि किसने किस पर कब्जा किया। परविंदर सेठी, क्या लगता है, अभी खुद केशव प्रसाद मौर्य कह रहे थे कि देश और राज्य के जब चुनाव होते हैं तो जनता जो है वो अलग तरीके से मतदान करती है, मतलब क्योंकि मुद्दे अलग हो जाते हैं। जब देश के लिए हो रहा था, हमने देखा था कि बंगाल में जब पूछा गया किसी से तो उन्होंने कहा कि बंगाल के लिए ममता दीदी ठीक है, लेकिन देश के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ही ठीक है और हम उन्हीं को वोट करेंगे। तो ऐसी सोच भी लोगों की रहती है कि राज्य के लिए ये सही और ये, क्या BJP डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाई? राज्य के मुद्दे अलग होंगे तो उन मुद्दों को BJP ने छुआ नहीं, यही कहीं ना कहीं BJP की चूक रही सबसे बड़ी।
देखिए, मैं फिर उसी बात से आऊंगा जब लोकसभा के चुनाव में राष्ट्रवाद का मुद्दा चला था और जिस प्रकार से मोदी जी ने उसको डील किया और जैसे पुलवामा के बाद बालाकोट करा, उसके बाद अभिनंदन को लाया, पूरे देश ने उस चीज़ का समर्थन करा, 370, 35 ए हटाई, उसका समर्थन करा। उस वेव के अंदर पूरे देश के अंदर एक चीज़ फैल गई थी। लेकिन जो नोटबंदी के आफ्टर इफेक्ट्स हुए, उसके आफ्टर इफेक्ट्स अब, अब नजर आ रहे हैं। जो अर्थव्यवस्था बिल्कुल डगमगा गई, किसानों की स्थिति बहुत खराब हो गई, रोजगार।
नोट बैन, नोटबंदी के तो आफ्टर इफेक्ट क्या सर, उस समय तो BJP ने सरकार बना ली थी। रेणु भाटिया जी,
देखिए, उसके आफ्टर इफेक्ट्स तो मैं, मैं बता रहा हूँ, राष्ट्रवाद के मुद्दे के ऊपर सरकार बनी थी और जो डिसीजन लिए गए थे, चाहे बालाकोट का हमला किया गया या पाकिस्तान से डील कर, करा गया या फॉरेन पॉलिसी के बारे में या 370 के बारे में, सब लोगों ने उसका स्वागत करा। उस वेव के अंदर BJP को बहुत बड़ा मैंडेट मिला। लेकिन अब जो रोजगार की समस्या है, जो किसानों की समस्या है, जो अर्थव्यवस्था बिगड़ी हुई है, जैसे महाराष्ट्र के अंदर पीएमसी बैंक घोटाले के अंदर 5 लोगों ने सुसाइड कर लिया, उनका भी एक विद्रोह है। और आम आदमी को क्या पता कॉर्पोरेट बैंक क्या होता है। अगर कॉर्पोरेट बैंक में रिस्क है तो आप बंद कर दीजिए। उसको सरकार को उसकी जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी, क्योंकि हर, हर जगह पे एक आदमी किस
UP में भी हम देख ले कि जो केसेस इन दिनों हुए हैं, इन सालों में जिस तरीके से हुए हैं, बड़े बड़े टॉप लीडर जो है वो फंसे हैं। उसके बाद जिस तरह से कानून व्यवस्था की बात कर ले, होम गार्डों को लेकर जिस तरह से अभी खबर आई थी, जिसके बाद खुद मंत्रालय को डिसीजन लेना पड़ा और कहा कि नहीं, होम गार्डों की नौकरी जो नहीं जा रही है, डेज जो है वो कम किए जा रहे हैं। और अनुदेशकों का तो मामला काफी लंबे समय से लंबित है। जितेंद्र चौधरी कुछ एड ऑन करना चाहते हैं शायद।
जी जी, मैं मैं क्वेश्चन करना चाहता हूँ रेणु जी से। रेणु जी कह रही है जो गलत व्यक्ति होता है हम उसको सबसे पहले जेल में डालते हैं। अभी पीछे कमलेश तिवारी जी का मामला हुआ, उसकी मदर ने खुद ने, हम नहीं लगा रहे, उनकी मदर ने ही कहा था कि इसमें एक BJP का नेता गुप्ता है, उस, उस वहीं का, आ, उसने इसकी हत्या कराई है। तो बहन जी बताएंगी मुझे उस, उसके खिलाफ आपने क्या पूछताछ कराई या कोई जांच कराई?
बिल्कुल उस, उन, देखिए, उन्होंने, उनकी मदर ने जो कहा, वो एक गृहिणी है, उनको जिस जितनी भी सोच से उनको लगा कि कोई बीच में इन्वॉल्व था उसकी पूरी जांच हो रही है।
नहीं
और माननीय योगी जी ने कहा है यदि इस केस में कोई भी अपना हो पराया हो, कोई भी है कातिल कातिल है, जो भी पाया जाएगा उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। ऐसा नहीं है कि सरकार किसी को भी नहीं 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 ऐसा नहीं है, बिल्कुल ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है।
नहीं, अभी तक पूछताछ भी नहीं करी उससे, जब उसका नाम लिया गया तो अभी तक अपने लोगों को क्यों बचाती है? और जितने गलत आदमी है जो पकड़े गए हैं, बाद में जनता ने जो शोर मचाया है, जितने गंदे काम घिनौने काम करे वो BJP के लोग पकड़े गए हैं, चाहे चिन्मयानंद हो चाहे कुलदीप सेंगर हो, सबसे गंदे यूपी में काम इन दोनों BJP के लोग ही कर रहे हैं।
योगी जी ने बड़ा स्पष्ट कहा है कि किसी के खिलाफ भी ढील नहीं बरती जाएगी। देखिए देखिए योगी जी ने बहुत स्पष्ट कहा और माननीय प्रधानमंत्री जी ने भी इस पर अपनी बात रखी है कि हमारे यहाँ कहीं पर भी कोई गलत कार्य करेगा उसको उसका भुगतान करना होगा, चाहे वो कोई भी हो, किसी भी स्तर का नेता हो, अधिकारी हो, कर्मचारी हो, कोई किसी भी बात के लिए अगर दोषी पाया जाता है उसको भी उसी प्रकार से
तो आप कानून की व्यवस्था कैसे सुधारेंगे मुझे बताइए, कानून की व्यवस्था का क्या हाल है वहां पे? दूसरा सर सुन लीजिए, सर सुन लीजिए, सर सुन लीजिए,
नहीं नहीं तो रिपीटेडली रेणु भाटिया जी इस तरह के केसेस अगर रिपीटेडली होते रहेंगे तो पार्टी की छवि को नुकसान होता है।
उसके खिलाफ कार्रवाई है, ऐसा नहीं है।
कुलदीप सिंह सेंगर और चिन्मयानंद अगर नाम लिया जा रहा है तो ये किस पार्टी से थे? अगर आपकी पार्टी के ऊपर चाल चरित्र और चेहरे के ऊपर सवाल उठ रहा है तो यहाँ पार्टी को एक हार्ड डिसीजन लेना पड़ेगा। आप कहते हैं दूसरे पार्टी जो है, आप आजम खान पे तो आरोप लगा रही हैं कि वो जो है हमने तो उनकी छवि जनता के सामने लाने की कोशिश की, माफिया है फलना है, हाँ, जनता क्यों माने माफिया है? जनता ने तो अपना फैसला सुना दिया, तो आपको एक्सेप्ट करना चाहिए कि शायद वहां की जनता उन्हें माफिया नहीं मांग रही।
अच्छा। तो हम हम देखिए देखिए चुनाव चुनाव में जब वोट देखिए
ये आपके शब्द हैं, ये आपके शब्द है ना रेणु भाटिया जी।
नहीं नहीं अभी और मैं बताता हूं, अभी महाराष्ट्र का बताता हूं।
बिल्कुल है, बिल्कुल है, मैं अपनी बात को कह रही हूँ कि अगर कोई वोट वो जनता जनार्दन होल सोल होती है, उसका जिस जहां मन करेगा, हमारा दायित्व होता है कि हम अपनी बात को रखें, परंतु जनता का डिसीजन सर्वप्रिय होता है, जो भी जनता
रेणु जी सुनिए, दूसरा क्वेश्चन,
तो ये आक्रोश देखने को मिल रहा है ना जनता का।
डिसाइड करती है वो माननीय है। इन नहीं नहीं आक्रोश देखिए जनता अपने तरीके से आक्रोश
रेणु जी मेरा दूसरा क्वेश्चन है, इसका जवाब
ऐसे ऐसे ऐसे
करेगी,
आपके पास नहीं है, मैं बताता हूं।
जीतेंगे 2022 का चुनाव।
चाहे चाहे जनता मिसकंसेप्शन में कभी काम कर दे, चाहे किसी तरीके से करे, लेकिन हम लोगों का जो फर्ज बनता है, हम लोगों का जो दायित्व है कि ग्राउंड रियलिटी जाकर दिखाना, जनता को
ये अपने लोगों को बचाएंगे, इनका जवाब नहीं दे पाएंगी। ये जहां तक होता है BJP के लोग सबसे ज्यादा कृत्य गंदे काम जो किए यूपी में, वो BJP के नेता थे, बड़े बड़े टॉप के लीडर थे, उनमें इन्वॉल्व पाए गए, ये उन लोगों को
और वो भी रेणु भाटिया जी,
वही बात दिखाना
बचाते रहे
एक एक चीज तो जितेंद्र चौधरी जो बोल रहे हैं इसके साथ मैं भी जाऊंगी कि जब इस तरह के टॉप लीडर्स के नाम जब इन्वॉल्व हो जाते हैं तो उस समय पार्टी को एक एक्शन लेना चाहिए तुरंत फौरी तौर पर।
जो बिल्कुल सच्चाई है, उसके लिए कोई डिसीजन ले।
लेकिन देखा गया है कि जब तक दबाव ना बनाया जाए, जब तक ये चीजें मीडिया में भी नहीं आती हैं तब तक वो उन्हें हटाया नहीं जाता है पार्टी से, वो बने रहते हैं। और जिस तरह चिन्मयानंद के केस में सबने देखा, ये लगा भी कि लड़की ने जिसने आरोप लगाया उसकी जान जोखिम में थी और उसने सब कुछ सामने लाया, कितनी इन्वॉल्वमेंट, हालांकि अभी जांच का विषय है, मैं उस पर नहीं जा रही हूं, लेकिन उस पर तुरंत त्वरित कार्रवाई हो जाती है और आपके लीडर के ऊपर उन्हें बर्खास्त करने से पहले दस बार सोचा जाता है, ऐसा क्यों?
और उसी को जेल भेज दिया पीड़िता को।
फिर आप कैसे कैसे कहेंगे कि पार्टी विद डिफरेंस हम हैं? रेणु जी
देखिए बिल, बिल्कुल आपकी बात ठीक है, लेकिन जब तक कोई दोष साबित नहीं होता, हमने पहले भी कहा कि किसी का भी कोई दोष साबित हो, पता लग जाए कि ये व्यक्ति दोषी है तो उसके खिलाफ कार्रवाई होगी ही होगी।
मान गए थे, जहां तक परविंदर सेठी, जहां तक मुझे जानकारी है कि खुद चिन्मयानंद ने माना था ये बात, माना था कि मैंने ये किया है, वो टेप देखने के
बिल्कुल
दोष साबित वो खुद ही कह रहे हैं मुझसे गलती
बाद उन्होंने माना था।
अब
हो गई है।
हाँ तो
भी आप कह रही मैम, मतलब वेट करेंगे तब
देखिए जो
तो
तक।
जो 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 बेसिक
तो जो भी जो भी कार्रवाई उनके खिलाफ बनती है, उचित कार्रवाई वो होगी, डेफिनेटली होगी। ये तो योगी जी ने बार बार इस बात को कहा है, तो योगी जी ने बार बार इस बात को कहा है।
मैम कहीं ना कहीं इसी, इसी का असर भी, इसी का असर देखने को मिल रहा है UP उपचुनाव में,
देखिए जितनी जितनी भी सरकारें हैं, मैं BJP की बात नहीं करता, जितनी भी सरकारें हैं वो एडमिनिस्ट्रेशन करने में फेल रही हैं। सबसे बड़ी चीज़ है कानून व्यवस्था, लोगों को न्याय मिले, सब उसमें बहुत ज़्यादा होता था।
और ये सपा बसपा के राज में भी देखने को मिला है।
और दूसरी चीज़ जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है, एक व्यक्ति को खाने के लिए रोटी चाहिए। जब आदमी जिंदा रहेगा तभी उस वो एजुकेशन के बारे में सोचेगा, तभी रोजगार। उसका बेसिक रोजगार आपने गवर्नमेंट जॉब सारी ख़त्म कर दी और एक से एक करके प्राइवेटाइज कर रहे हैं। जो व्यक्ति पचास हज़ार रुपये तनख्वाह लेता था वही व्यक्ति दस हज़ार रुपये में बारह घंटे की ड्यूटी करता है। अभी मैं एफ एम पे सुन रहा था कि एक सिक्योरिटी गार्ड ने बाईस साल की नौकरी में एक साल दिवाली मनाई अपने परिवार के साथ।
मैं इससे आगे एक कदम और बढ़ना चाहूँगा सर।
मैं लेकिन ये आप देखिए इन कुरीतियों को, ये एक जनरलाइज मुद्दा है, ये BJP या CONGRESS या सपा का मुद्दा नहीं है। जो भी सरकार आती है पहले देश के बारे में सोचे, देशवासियों के बारे में सोचे, जो यहाँ की अंतिम पंक्ति का व्यक्ति है, जो सबसे गरीब व्यक्ति है, जो किसान है, जो मजलूम है, वहां से शुरुआत करें, उनके उनके दुख की, दुख की, उनके सुख की, उनकी सुविधा की, उनके रोजगार की, उनकी रोटी की, प्रबंध की बात करें।
नहीं तो परविंदर सेठी, आपको इसके पीछे का कारण क्या लगता है? जनता अब जागरूक होती जा रही है, चाहे ये सोशल मीडिया का इम्पैक्ट कहिए या इंफॉर्मेशन एज में हम आ चुके हैं। अब चाहे जनता गांव की भी क्यों ना हो, वो दौर गया, हालांकि अभी भी है कि गांव की जनता उसी वेव पे वोट करती है, लेकिन फिर भी अब जनता इतनी जागरूक हो रही है क्योंकि तमाम जो गणितज्ञ हैं उनके मैथमेटिक्स फेल हो जा रहे हैं सर।
जी। मैं आपको एक बात
हरियाणा में वो कैलकुलेशन काम नहीं आया BJP के, वो महाराष्ट्र में चल गया, और यूपी में आप फिर से फेल होते नजर आ रहे हैं। 2022 का चुनाव क्या ऐसे लड़ेंगे? तो ये कहीं ना कहीं सभी तमाम पार्टियों के लिए एक मैसेज है कि जनता का मूड क्या है, आप ये मत टेक इट फॉर ग्रांटेड मत लीजिए।
नहीं नहीं देखिए, मैं आपकी बात को आगे इस तरह से बढ़ाना चाहूँगा, जो जनता है वो पूरी तरह से निराश हो चुकी है, उसको कहीं से भी कोई जो उम्मीद की किरण नहीं नजर नहीं आ रही है। और दूसरी बात मैं हर जगह भी ये कहता हूँ, मैं माफ़ी चाहता हूँ कहने से पहले, यहाँ की जनता मरी हुई है। आपके साथ, आपके पड़ोसी के साथ, आपके दोस्त के साथ, आपके रिश्तेदार के साथ जितना बढ़िया मर्जी गुनाह हो जाए, कत्ल हो जाए, वो उठ के उसका साथ नहीं देगी कभी भी।
नहीं तो इस नहीं, यहाँ पे परविंदर जी मैं एक चीज टोकना चाहूंगी, ये जो मोरल वैल्यूज की आप बात कर रहे हैं, अगर कहीं ना कहीं मोरल वैल्यूज डाउनफॉल हुआ है तो किसकी जिम्मेदारी बनती है?
जब आप अपने पड़ोसी देख
स्कूल में, कॉलेज में एक बच्चा, एक बच्चा अगर है और वो ग्रो, वो बढ़ रहा है, तो ये माँ बाप की पहले रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो आ, क्या कुछ सीख रहा है, क्योंकि बच्चा जब आता है वो ब्लैंक होता है और उसे बहुत सारी चीजें एक्सप्लोर करनी होती है।
नहीं, आपने मेरे को बात कंप्लीट नहीं करने दी, आपने मेरे को बात कंप्लीट नहीं, मॉरल मॉरल वैल्यूज बाद में आती हैं।
तो नहीं आ, सर
सुनिए, लोग किसी पचड़े में नहीं पड़ना चाहते।
क्योंकि एक जो कानून जो कानून है, जो पुलिस है, वो सिर्फ शरीफ आदमी को तंग करने के लिए है, टेररिस्ट को जाने का रास्ता दे देती है, चोर उचक्कों को जाने का रास्ता दे देती है।
और इसका फायदा पार्टी उठा रही है।
अगर शरीफ आदमी उसके अड़िक के आ जाता है, एक शरीफ आदमी मान लीजिए मेरे साथ कोई बात होती है, मेरे में इतनी हिम्मत नहीं मैं वकील कर सकूं, मेरे में इतनी हिम्मत नहीं मैं मैं पहले नहीं, मैं एक जनरलाइज,
हम लोग घबरा जाते हैं सर। और, और नेता कहते हैं कि हमारे ऊपर पचासों मुकदमे चल रहे हैं।
और आप, आप एक पुलिस थाने में आपको रोज जाना पड़े, आप बच्चों के लिए कमाई करेंगे, अपना परिवार पालेंगे, या पुलिस है वो हाथ जोड़ के कहता भैया मेरे मैं, मैं कहीं नहीं हूं।
तो इस तरह का सिस्टम अगर यूपी में भी अगर हम बात कर रहे हैं, क्योंकि फोकस्ड है हम यूपी पे, तो CONGRESS तो सत्ता से कई सालों से बाहर है, कई दशक हो गए, तो फिर ऐसे में CONGRESS के पास अगर संगठन मजबूत करके एक स्ट्रैटेजी होती, एक ऐसी सॉलिड स्ट्रैटेजी पर CONGRESS काम कर रही होती, तो शायद, शायद यूपी की जनता ये डिसीजन लेती कि हमने सपा बसपा BJP सब देख लिया, तो शायद CONGRESS को एक चांस दे दे। लेकिन यहाँ CONGRESS की मजबूरी दिख रही है कि,
CONGRESS को तो 60 साल चांस दिया है, CONGRESS को 60 साल चांस दिया है।
लेकिन यूपी की बात कर ले सर, क्योंकि मैं मैं बार बार कह रही हूँ कि अभी हम फोकस्ड यूपी पर हैं, तो यूपी में जो चांस नहीं मिल रहा है उसमें हम देख भी रहे हैं कि CONGRESS के पास अगर मौका भी है, सारे अगर CONGRESS कर भी सकती है अच्छा, तो वो संगठन कमजोर है, न चेहरा है।
देखिए, CONGRESS की सबसे बड़ी कमजोरी, मैं एक बात का जिक्र नहीं करना चाहता था लेकिन फिर भी मैं करना करना पड़ेगा मुझे, क्योंकि जो उन्नीस सौ चौरासी के अंदर सिखों का नरसंहार हुआ, CONGRESS पार्टी के बड़े बड़े लीडर इन्वॉल्व थे, CONGRESS ने उनको बचाने का काम किया, 35 साल तक न्याय नहीं मिला सिखों का।
जी।
उसको मोदी जी ने वो जो न्याय दिया उसका हम बहुत अभिनंदन करते हैं और शुक्रिया करते हैं कि उन पुराने केसों को सज्जन कुमार जैसे व्यक्ति को 35 साल बाद जेल के अंदर डाला गया, जिसमें कमलनाथ और सज्जन जगदीश टाइटलर जैसे लोग हैं वो अभी भी खुलेआम घूम रहे हैं, जिसके अंदर लगभग लगभग पंद्रह बीस हजार लोगों को जिंदा जलाया गया और मारा गया।
जितेंद्र जी,
तो वो, वो CONGRESS की एक नाकामी है, वहीं से उसका डाउनफॉल शुरू होता है।
नहीं जितेंद्र जी, यहाँ एक एड ऑन करके कहना चाहूंगी, आप ही के फेवर में है कि अगर ये CONGRESS की नाकामी परविंदर जी बता रहे हैं, तो कहते हैं ना कर्मा वर्क्स, कर्मा कहीं ना कहीं काम किया है कुछ ऐसा तो वो आपके सामने आ जाता है।
देखिए मैं
तो अब BJP के जो कर्म हो रहे हैं यूपी में इन दिनों, वो भी आगे जाके एक रिजल्ट के तौर पर सामने आएंगे शायद।
डेफिनेटली हाँ।
जितेंद्र जी,
मैं ये कहना चाह रहा हूँ, अभी एक तो ये मैंने एक घटना सुनाई है आप कमलेश तिवारी जी की, दूसरी घटना हापुड़ में आपने सुना होगा, अभी नई घटना है, बच्चे के सामने पुलिस मारती है।
सर, रोज घटनाएं हो रही हैं, रोज घटनाएं हो रही हैं।
सर सर देखो ये ये कोई मतलब नहीं हुआ रोजाना घटना है तो सरकार का काम क्या है?
हाँ, मैं बता रहा हूँ आप, नहीं नहीं मैं वही कह रहा हूँ, मैं आपकी बात को ही आगे बढ़ा रहा हूँ।
हाँ हाँ मैं एक बात मैं बात कह रहा हूँ। अच्छा, इस सरकार के पास आप देखो दिवाली नजदीक आ रही है, दिवाली नजदीक इकतालीस सौ करोड़ रुपए ये ये सरकार, योगी सरकार इलाहाबाद का नाम प्रयागराज का नाम रखती थी है, उस पर इकतालीस सौ करोड़ रुपए खर्च करती है। मनरेगा के जो कर्मचारी काम कर चुके हैं गांव में, उनकी दो साल से छियालीस करोड़ रुपए बकाया है, ये आज तक छियालीस करोड़ रुपए नहीं दे पा रहे हैं। और अयोध्या में, मैं नहीं कह रहा, बहुत अच्छी बात है, पूरा देश दिवाली मनाता है, सिर्फ़ गिनीज बुक के लिए, वहाँ दीप महोत्सव दिखाने के लिए, अगर जनता की सहानुभूति कैसे बटोरी जाए, उसके लिए 131 करोड़ रुपए खर्च कर रहे हैं। परंतु 46 करोड़ रुपए
मुझे
जितेंद्र जी आपको नहीं लगता कि आप
उस मनरेगा,
मैं मैं एक मिनट श्वेता
गलत जगह
नहीं,
श्वेता एक छोटी सी
आ, मुझे नहीं मुझे लगता है
46
बात,
जितेंद्र जी मुझे लगता है CONGRESS की ये
करोड़ रुपए मनरेगा के कर्मचारियों के लिए नहीं है, उनकी
श्वेता श्वेता
मजबूरी है।
दीपावली कैसे मनेगी?
जितेंद्र जी CONGRESS की ये क्या मैं मैं समझना
उनकी दीपावली कैसे मनेगी?
नहीं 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 मैं मैं एक छोटी सी बात श्वेता,
चाहूँगी सर वाकई में मैं समझना चाहूँगी। रेणु जी एक मिनट। CONGRESS की क्या ये मजबूरी है या क्या है चिंतन नहीं होती या चिंता नहीं करते सर? आ, या मतलब मुझे मैं मुझे वाकई में समझना है कि आप वहाँ पे छेड़ते हैं जहाँ पे इमोशंस हाई होते हैं जहाँ BJP
नहीं नहीं।
ए, एक सेकंड, मैं
गलत भी अगर है तो अपने आप को सही साबित कर
मैंने
श्वेता मैं अपनी बात को
देगी।
प्रयागराज का भी नाम लिया, इकतालीस
रखूंगी।
आप नहीं नहीं प्रयागराज की बात सही है।
सौ करोड़ खर्च करें, यहाँ यहाँ इमोशन का सुन छेड़ नहीं रहा मैं।
आप कह रहे हैं कि Guinness book of world record में जाने के लिए अरे दीपावली और दशहरे पे आप दीपावली और दशहरे पे अगर अगर आप दीपावली और दशहरे पे ये इस तरह की बात करेंगे ना सर तो ये जो जनता है ना नहीं ये
मैंने इसका स्वागत कर रहा हूँ, होना चाहिए, पूरे देश में मनाई जाती है, परंतु छियालीस करोड़ रुपए मैंने स्वागत करा है, मैंने विरोध नहीं करा,
श्वेता एक मिनट,
जो जनता है वो ये कहेगी वो ये कहेगी इसीलिए मुस्लिम वोटर्स आपको वोट करते हैं।
मैंने स्वागत बोला है, होना चाहिए, परंतु मनरेगा के छियालीस करोड़ रुपया नहीं नहीं नहीं।
मुस्लिम वोट बैंक के लिए आप इस तरह की बातें करते हैं। इसी इसी तरह का आरोप बंगाल में लग रहा है ममता ममता दीदी पर कि आप मुस्लिम के वोटों के लिए आप हमारे दुर्गा पूजा में आप हमारे दुर्गा पूजा में चीजें बैन करते हैं और मुस्लिम सर सर गलत जगह गलत तार मत छेड़िए रेणु भाटिया जी गलत तार मत छेड़िए जितेंद्र जी समझिए थोड़ा थोड़ा सा समझिए जनता का मूड ना बदल रहा है सर।
सर मुझे बताइए, नहीं मुझे आप बताइए, मुझे बताइए आप आप मुझे बताइए, प्रदेश का राजा दीपावली मनाएगा, ए, और वहां की जो जनता दो साल काम कर चुकी है उसको पैसे नहीं मिले दो साल से छियालीस करोड़ रुपए, वो दीपावली नहीं मनाने लायक, वो गरीब जनता कहाँ जाएगी? वो पहले काम कर चुकी, उस जनता की बात ना करी जाए।
अरे जितेंद्र जी समझ लीजिए, नहीं नहीं थोड़ा सा ना ये दिखता है सर कि संगठन कमजोर है, ये दिखता है गलत तार छेड़ रहे हैं।
मुझे बताइए आप, ये गलत क्या है इसमें? मैंने गलत क्या बोल दिया?
और ये मैं परविंदर जी के पास आऊंगी, रेणु भाटिया जी
नहीं नहीं गलत है क्या है इसमें? छियालीस करोड़ रुपए नहीं देने चाहिए, नहीं छियालीस करोड़ रुपए नहीं देने चाहिए मनरेगा कर्मचारी को
श्वेता एक मिनट, नहीं नहीं मैं मैं
नहीं मैंने ये नहीं बोला, मैंने इस बात पे नहीं बोला।
काम करे।
आपने जब बोला अयोध्या में दीपावली मनाने के लिए ये किया जा रहा है जिसपे लोगों के इमोशन हाई रहेंगे, गलत जगह तार मत छेड़िए, गलत जगह तार मत छेड़िए।
और फिर कि, किस बात पे बोला? ना ना ना, मैंने नहीं, मैंने गलत जगह नहीं डाला। मैंने कहा गिनीज बुक में
रेणु
श्वेता जी,
नाम
भाटिया जी
श्वेता जी,
दर्ज करने के लिए एक सौ इकतीस रुपए करोड़
एक मिनट सर,
श्वेता मैं
खर्च कर रहे हैं, छियालीस
रेणु भाटिया जी
एक छोटी सी बात अपने, मैं जितेंद्र चौधरी जी से एक छोटी सी बात पूछना चाहूंगी।
करोड़ क्यों नहीं दे पा रहे?
बहुत इन्होंने अपना पिच हाई किया, चिल्ला चिल्ला के इन्होंने बोला इतना करोड़ इतना करोड़ वहां लगा दिया वहां लगा देते।
नहीं झूठ नहीं है, ये सच्चाई है, आपकी सरकार ने खर्च किए हैं।
एक मिनट सुनिए ना, आप आप तिरपन चौवन साल की आपकी सरकार में आपने केवल एक काम किया कि जितनी भी योजनाएं शुरू हुई उनका नाम अपनी इंदिरा योजना, राजीव योजना, संजय योजना, इन योजनाओं से आपने शुरू किया काम। जैसे आप अभी बोल रहे हैं मनरेगा की उस योजना का नाम उस योजना, तो आपने कभी विचार नहीं किया कि गरीब आप,
लीजिए, CONGRESS लीड ले रही थी, यहाँ पे बता दूं UP के उपचुनाव में CONGRESS जो लीड ले रही थी वो सर अभी पीछे हो गई है। लीजिए,
तो आपने कभी विचार नहीं किया कि आपको इतने तिरपन वर्षों का समय मिला लगातार, ये भी नहीं कि ब्रेक हुए, लगातार आपने तिरपन चौवन वर्ष राज्य किया, तो आपको कोई योजना ऐसी नहीं लगी कि जो आपको जनता के नाम पे करनी चाहिए थी? आज आप गरीबों की बात करते हैं, आप चिल्लाने लगते हैं किसानों के लिए, आपने ऐसी कौन सी योजना करी जिसके लिए आपने इतना पैसा फंड वो उस
देखो
करना तो सभी पार्टियों को चाहिए था रेणु भाटिया जी, करते
योजना के लिए किया? तो ऐसा मत कहिए, ऐसा ऐसा
सुनिए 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 सुनिए
नहीं है ना आप, जनता बेचारी जाए
मत
सुनिए
कहाँ?
करिए ऐसा।
रेणु जी,
परविंदर जी, परविंदर जी जो
आप आप जो है ना जन, जनता
रेणु जी मैं आपको बता दूं,
बात
को तिरपन साल से,
वे
जितेंद्र जी कह रही हैं और जो बात
तिरपन वर्षों से आप जनता
वे इंदिरा
रेणु भाटिया
को
गांधी की
जी कह रही हैं,
बरगला रहे हैं।
योजनाएं या राजीव
एक दूसरे पर
अब अब आप जनता को नहीं बरगला
गांधी की योजनाओं के लिए नहीं थी, वो
आरोप लगाना ठीक बात
सकते।
जनता के लिए ही थी।
है, ये पॉलिटिक्स में है और ये
देखो जनता, अब अब जो है ना
उन्होंने देश के लिए
पॉलिटिक्स करेंगे, लेकिन अब
कंप्यूटर युग है,
कुर्बानी दी है, उसके
जनता भी शायद ये
पहले
इसलिए रख दिए,
पॉलिटिक्स
कंप्यूटर युग था,
इसलिए योजनाओं का
समझने लगी है।
अब बिल्कुल डिजिटलाइजेशन
और CONGREस की मैं
नाम क्यों दिया है?
हो गया है, तो जनता हर बात को पढ़ती है।
खासकर कहूंगी शायद कहीं ना कहीं ये अभी डिसीजन नहीं लिया जा रहा है या संगठन कमजोर है, गलत जगह गलत तार छेड़ते हैं सर, आपको नहीं लगता?
अरे वो योजनाओं का नाम इसलिए दिया गया क्योंकि वो देश के लिए समर्पित नेता रहे हैं, उन्होंने देश के लिए कार्य किए हैं।
किसने किया?
देखिए
तो क्या भगत सिंह जी ने नहीं
आपका क्या किया जाए?
मैं ये
आपके लिए क्या क्या नाम रखा जाए?
किया देश के लिए?
सुन लीजिए जितेंद्र जी,
सावरकर ने नहीं किया देश के लिए? किसने नहीं किया? आपने उनके नाम पे क्या किया?
अरे सुन लीजिए, आपने क्या मैं कुछ दाग अच्छे होते वाले ऐड लग रहा है मैम कि आपके दामन में भी दाग है, हमारे दामन में आपके दाग देख लो ज्यादा है, हमारे दाग।
क्या बातें कर रहे हैं आप? नहीं नहीं, हम हम दाग नहीं गिनवा रहे, हम ये गिनवा रहे हैं कि इतनी योजनाएं लागू हुई, पर्टिकुलर एक परिवार के नाम पे क्यों लागू हुई?
रेणु भाटिया जी, जनता कहाँ जाए? हम जैसे लोग जो वोट करते हैं, हम जैसे लोग जो वोट करते हैं, हम सोचते हैं कि सपा की सरकार में और बसपा की सरकार में अगर कानून राज सही नहीं हुआ तो BJP को चांस दो।
अरे नाम में क्या रखा है? जनता के लिए योजना है।
BJP के राज में भी अगर यही हो रहा है, इस तरह से महिलाओं के साथ अत्याचार हो रहा है, इस तरह से बड़े टॉप लीडर्स के नाम शामिल होते हैं, तो हम हमें फिर से सोचना पड़ेगा कि हमारे पास ऑप्शन क्या है। परविंदर जी,
देखिए, हर हर चीज़ के अंदर राजनीति अच्छी नहीं होती। हम यहाँ पे बैठे हैं, अगर हम टीवी चैनल पे बैठ के कोई बात कर रहे हैं, हमारी बहुत बड़ी जिम्मेवारी है। हम कहीं ना कहीं अपना अपने अपने अंदर की इंसानियत को जागरूक रखें और हम सही बात करें। चाहे हम किसी पार्टी को भी बिलोंग करते हैं, अगर वो पार्टी गलत काम कर रही है हम उसको पॉइंट आउट करें, हम उसको करेक्ट करें। हम इन ए वे अपनी पार्टी की मदद कर रहे हैं, उसका मयार ऊंचा करने का प्रयास कर रहे हैं। ये नहीं कि जो हर गलत बात के ऊपर हम बहस करना शुरू कर दें।
हम ही भर दे,
देखिए, हमारे देश के हालात बहुत ख़राब हैं, इस बात को कोई भी नकार नहीं सकता। यहाँ पे लाखों लोग रोज भूखे सोते हैं, यहाँ कुपोषण की कमी है, जिन लोगों को खाना बहुत कम मिलता है, इतनी बीमारियां हैं। आप डाटा जाके देखिए यहाँ पे, और यहाँ पे जो लाखों टन अनाज है, मैंने देख रहा था, वो बाहर दे दिया जाता है गरीब देशों में कि हमारे पास एक्स्ट्रा अन्न है। और जो यहाँ पे आ, मैं विनोद दुआ जी का वो सुन रहा था कि लाखों टन अनाज बाहर के देशों में दे दिया जाता है कि हमारे पास इसको रखने की जगह नहीं है, हमारे पास एक्सेस है। वो कहते हैं कि आप उन उन संस्थाओं को दो जो गरीबों को खाना खिलाती हैं।
क्योंकि इतने सालों में सर इस तरह की कोई भी चीजें डेवलप नहीं की गई ना कि एक तरीका हो। जिस तरह विदेशों में हम जाते हैं और देखते हैं कि एक डेवलप रहता है, उनके पास वो इंफ्रास्ट्रक्चर है कि कैसे ये चीज जो है जो आखिरी व्यक्ति पंक्ति में खड़ा है उस तक पहुंच पाए, लेकिन ये सिस्टम डेवलप करने में किसी भी पार्टी ने इंटरेस्ट नहीं दिखाया।
देखिए, मैं सिस्टम देखिए सिस्टम देखिए पार्टी में मैं आपको बताऊं, माफ कीजिएगा, ना पार्टी को कुछ पता होता ना नेता को कुछ पता होता है। जो इस देश को ब्यूरोक्रेसी चलाती है, एक एक मैं वही उसी बात पे आ रहा हूं, एक ब्यूरोक्रेसी की एक टीम हो, कोई भी सरकार आए या जाए, उनके काम के अंदर रुकावट नहीं होनी चाहिए।
काम कहाँ करने देते हैं परविंदर सर?
और हाँ, उन देखिए आ, आ, मैं आपको कहता हूं, आ, जब
जूता साफ करते हैं हम देखते हैं, ये तस्वीरें आम हैं। इस तरह की तस्वीर अगर सामने आएगी तो क्या आप उम्मीद करेंगे ब्यूरोक्रेसी से?
देखिए अगर अगर नई गवर्नमेंट आती है, आर्मी चीफ चेंज हो जाता है, पुलिस कमिश्नर चेंज हो जाता है, इनकम टैक्स कमिश्नर चेंज हो जाता है, ये एक शुरू से डरना चला आ रहा है।
जो आपके, मैं कहना चाहता हूँ चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है, उसमें भी पॉलिटिकल इंटरफेरेंस है। आप इस बात को नकार नहीं सकते। हम कैमरे के सामने बैठ के हम बात करते हैं कि जी हाँ बड़ी न्याय की बात है, ऐसे 20-20 साल, 30-30 साल, 35-35 साल हो गए लोगों को, लोगों वो न्याय
नहीं तो आई, क्योंकि हम हम अभी इस एक घंटे में हम UP पर ही चर्चा कर रहे थे, तो परविंदर जी आपसे आखिरी दस सेकंड में चाहूंगी कि क्या लगता है ये जो अभी दिख रहा है स्क्रीन पर कि सात सीट पर BJP, CONGRESS जो लीड ले रही थी अब पीछे हो गई है, सपा दो सीट पर, रामपुर के अलावा लग रहा था कि रामपुर की सीट निकाल ले जाएगी लेकिन शायद दूसरी सीट उसके लिए वरदान है, और बसपा एक पर, अदर एक पर। अब क्या लग रहा है कि BJP यहां तो कमजोर सात पे पहुंच गए
जो जो हरियाणा के हालात हैं, जो महाराष्ट्र के हालात को देखते हुए BJP की इज्जत बची हुई है और जो स्पा है उसकी भी इज्जत बची हुई है और CONGRESS ने यहाँ पे खाता नहीं खोला है। मैं ये समझता हूँ कि BJP के पास एक मौका है, वो अपने आप को करेक्ट करे और लोगों को का, को के प्रति अपना विश्वास पैदा करे और उनके लिए कुछ अच्छा करे, अच्छी योजनाएं लाए।
चल 2022 तक के लिए। चलिए, क्योंकि वाकई में ये कहते हैं कि लोकतंत्र की खूबसूरती यही है, मतदान करते हैं और उसके बाद जब मतगणना होती है तो ये पार्टियों के लिए आईना होती है कि जनता का मूड क्या है, जनता किस तरीके से वोट कर रही है, क्योंकि सारे दमखम जो पार्टियां हैं वो चुनाव के दौरान लगा देती हैं और उसके बाद जब रिजल्ट आता है तो वहां से चिंतन करने की जरूरत तमाम पार्टियों को है कि आखिरकार ये जो 11 सीट UP की हम बात कर रहे थे जिस पर उपचुनाव है, अगर BJP पीछे आई है तो उसे भी सोचने की जरूरत है कि कहां क्या कुछ कमी रह गई, और अगर सपा और बसपा को भी सोचने की जरूरत है कि 2022 में किला कैसे फतह करेंगे। CONGRESS जो जमीन तलाश रही है, अब प्रियंका गांधी को नए सिरे से सोचने की जरूरत है कि आखिर क्या कुछ किया जाए कि करिश्मा हो जाए। छोटे से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं। UP पर हम बात कर रहे थे, लेकिन ब्रेक से लौटेंगे तो हम हरियाणा और महाराष्ट्र की भी बात करेंगे। छोटा सा ब्रेक, जल, जल लौटते हैं।